Hello everyone, welcome all of you on the platform of MECHAGATE. So आज के इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले हम लोग ये जानते हैं कि लास्ट लेक्चर में हम लोग क्या पढ़े थे। तो लास्ट लेक्चर में हम लोग जो टॉपिक कवर किए थे वो था thermodynamic equilibrium, pure substance, reversible and irreversible process, thermodynamic states and last one topic क्या था, साइक्लिक प्रोसेस। तो इन सब टॉपिक को हम लोग लास्ट लेक्चर में काफ़ी डिटेल से कवर किए थे। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं QUASISTATIC PROCESS and IDEAL GAS EQUATION। तो अब हम शुरू करते हैं। क्वासी स्टैटिक दो वर्ड का कॉम्बिनेशन है, वो कौन कौन सी है, quasi plus static. Quasi means होता है almost and static means rest. तो दोनों अगर मीनिंग को एक साथ मिलाया जाए तो कोई क्या दिखेगा कि ऑलमोस्ट रेस्ट। तो इससे हमें ये पता चलेगा कि QUASISTATIC PROCESS में कि जो भी प्रोसेस होगी वो ऑलमोस्ट रेस्ट में ही मानी जाएगी। It represent almost in rest condition और slowness is the characteristic of QUASISTATIC PROCESS। ये क्या बोला गया, ऑलमोस्ट इन रेस्ट कंडीशन, मतलब जो भी प्रोसेस होगी ऑलमोस्ट ऐसा हमें फील होगा कि वो रेस्ट में ही है, उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं हो रहा है, जो जिस सिचुएशन में उसी सिचुएशन में रहेगी, उसमें कोई चेंजेस नहीं दिख रहा है। या फिर क्या बोलेंगे, इनफाइनाइट स्लोनेस, मतलब इतना स्लो प्रोसेस होगा कि हमें फील ही नहीं होगा कि उस प्रोसेस में कोई चेंजेस आ रही है। अब इस ये जो प्रोसेस है क्या ये रियल में एग्जिस्ट करता है क्या? नहीं, ये प्रोसेस जो है एक इमेजिनरी प्रोसेस है which generated by joining a series of equilibrium state. मतलब ये एक इमेजिनरी प्रोसेस है जो हम क्या करते हैं, जनरेट करते हैं या ऑब्टेन कर सकते हैं किसकी, किसकी हेल्प से, जो भी इक्विलिब्रियम स्टेट है अगर हम उन सारे स्टेट को ज्वाइन कर दें तो हमें जो भी सिचुएशन मिलेगी, जो भी कंडीशन मिलेगी या जो भी लाइन मिलेगी, तो वो सारे क्या होंगे हमारे QUASISTATIC PROCESS कहलाएंगे। तो अब ज़रा हम जो भी सीखे हैं इस QUASISTATIC PROCESS को ज़रा हम इसकी हेल्प से समझते हैं। मान लो कि ये क्या है, ये एक वेसल्स है, इस वेसल के अंदर गैस भरी हुई है और ये क्या है, पिस्टन है। तो इससे क्या समझ में आया कि जो गैस है वो पिस्टन से कॉम्प्रेस्ड है। अब यहाँ पर मान लो कि ये जो पिस्टन है ना, ये फ्रिक्शनलेस, यानी ये पिस्टन और सिलेंडर या वेसल, ये दोनों क्या है, दोनों की वॉल फ्रिक्शनलेस है। और इस पिस्टन के ऊपर क्या किया गया, दस के जी की मास डाल दी गई है। अब ये मास क्या है, एक साथ एक फॉर्म में नहीं है, ये मास जो है छोटे-छोटे स्लाइस के फॉर्म में डाला गया है और उसकी टोटल वेट कितनी है, दस के जी है। ये छोटे-छोटे स्लाइस के फॉर्म में डाला गया है।
अब मान लो अभी इसको भूल जाओ, अब यहाँ पर हम मानेंगे कि अगर हम यहाँ से इसको हीट दे रहे हैं तो गैस क्या होगा, एक्सपेंड होगा। गैस एक्सपेंड होगा तो पिस्टन कहाँ की तरफ जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि हाँ ये प्रोसेस हो रही है, इससे फील हो जाएगा क्योंकि टेम्परेचर जितना फ्रिक्वेंटली इसकी इंक्रीज होगी पिस्टन उतनी फ्रिक्वेंटली क्या होगा, ऊपर की तरफ मूव करेगा। लेकिन अगर मान लो हमें क्या करना है, हीट नहीं देना है, अब मैं क्या कर रहा हूँ कि पिस्टन को ऊपर लाना चाह रहा हूँ, तो एक काम क्या कर सकते हैं कि यहाँ से पूरे जो वेट डाला हुआ है इस पूरे वेट को हम लोग क्या कर निकाल लेंगे। जो जब इस पूरे वेट को हटाएंगे तो पिस्टन क्या होगा, काफ़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ मूव कर जाएगा। इसमें भी हमें फील हो जाए कि इस प्रोसेस में हो रहा है या प्रोसेस में कुछ ना कुछ एक्टिविटी चल रही है। लेकिन अगर हम इस टेन के जी वेट को काफ़ी पतले स्लाइस में काट दें और फिर इसके ऊपर रखें, यानी हर एक स्लाइस की वेट मान लो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है, तो इसको जब हम काटने के बाद यहाँ पर इसको रखेंगे और क्या करेंगे कि एक एक करके हर एक स्लाइस को बाहर निकालेंगे, मतलब यहाँ से बाहर की तरफ रिमूव करेंगे। तो इससे क्या होगा कि जब हम इसको ऊपर की तरफ एक स्लाइस को निकाला तो वहाँ से क्या हो जाएगा कि इसमें कुछ ना कुछ चेंजेस होगा, मतलब वेट कम हो जाएगी। तो वेट कम होगी तो पिस्टन क्या होगा, ऊपर की तरफ बढ़ेगी। लेकिन ये ऐसा चेंजेस होगा हमें फील ही नहीं हो पाएगा कि ये पिस्टन ऊपर की तरफ बढ़ी है या इसका वॉल्यूम जो है क्या हुआ है, बढ़ा है या गैस का एक्सपेंशन हुआ है, फील ही नहीं है। क्यों? क्योंकि हम इस वेट को काफ़ी पतले स्लाइस में और काफ़ी ज़्यादा नंबर्स, नंबर्स में क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर चुके हैं, तो जिसकी वजह से इस एक्टिविटी में कोई चेंजेस हमें फील होता हुआ नहीं दिखाई देगा। अगर यही प्रोसेस हम कंटिन्यूअस करते रहें और ये काफ़ी स्लो प्रोसेस होगा, तो एक ऐसा टाइम आएगा जब हम इस पूरे वेट को हटाएंगे तो हमारे पिस्टन क्या होगी, यहाँ पर आकर के रुक जाएगी और ये दोनों क्या है, स्टॉपर हैं। तो इस प्रोसेस को करने में अगर हम ऐसा कर रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगी और काफ़ी स्लो प्रोसेस है, तो इसलिए ये रियल में एग्जिस्ट नहीं हो पाती है। क्या इमेजिनरी प्रोसेस है जिसको हम लोग कहाँ से जनरेट कर सकते हैं, इक्विलिब्रियम स्टेट को क्या करते हैं, ज्वाइनिंग करके इसको हम लोग ऑब्टेन कर सकते हैं। अब तो ये पता चले कि इक्विलिब्रियम स्टेट है क्या, यहाँ पर इक्विलिब्रियम स्टेट मिलेगा कहाँ पे। तो अब देखो, जब भी हम हर एक स्लाइस को यहाँ से रिमूव करेंगे या यहाँ से पिक करेंगे तो वहाँ से जो भी चेंजेज आया होगा, जो भी जितना भी, उसको हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर दिखा दें। मान लो इनिशियली हमारे पिस्टन क्या थी, यहाँ पर थी, एक्चुअल में इतना एक्टिविटी या इतना जो भी इम्पैक्ट दिखा रहा है वो सिस्टम पे नहीं होगा, बस हम लोग अंडरस्टैंडिंग के लिए सब दिखा रहे हैं ताकि हम लोगों को फील हो जाए कि हाँ एक्चुअल में ये कहना क्या चाह रहा है ये प्रोसेस। तो इस प्रोसेस को मान लो कि हमने फर्स्ट स्लाइस क्या किया, यहाँ से पिक किया, तो हमारे सिस्टम में क्या ये पिस्टन एक्सपेंड होकर के यहाँ पर आ गई, सॉरी पिस्टन स्लाइड करके यहाँ पर आ गई। तो ये जहाँ पर आएगी वहाँ पर जो जिस स्टेट में वो रुकी वो स्टेट क्या होगा, इसके इक्विलिब्रियम पोजीशन को मेंटेन करेगा। क्यों? क्योंकि जितना अगर पिस्टन यहाँ पर वेट है तो जितना इनसाइड PRESSURE होगा उतना एटमॉस्फेरिक PRESSURE फिर इस वेट की वजह से, पिस्टन की वजह से जो भी PRESSURE लग रहा हो दोनों क्या होगा, बैलेंस होगा। तो यहाँ पर क्या आ गया, ये इक्विलिब्रियम स्टेट शो कर दिया। फिर से हमने क्या किया, सेकेंड स्लाइस को रिमूव किया, तो यहाँ से फिर से हमारे सिस्टम क्या आ गई, यहाँ पर हो गई एक्सपेंड होकर के। इसी तरह कंटिन्यूअस ये प्रोसेस करेंगे तो जहाँ जहाँ भी हम ये प्रोसेस करेंगे, प्रोसेस यानी यहाँ से इस स्लाइस को पिक करने के बाद जहाँ पर भी ये पिस्टन रुकेगी वो क्या होगा, इक्विलिब्रियम स्टेट को रिप्रेजेंट करेगा। तो जब हम इन सारी पॉइंट्स को यानी इन सारे इक्विलिब्रियम स्टेट को एक, एक साथ ज्वाइन करेंगे तो ये हमें क्या दे देगा, QUASISTATIC PROCESS दे देगा। यहाँ पर PRESSURE है, अब PRESSURE का फॉर्मूला क्या था, normal load per unit area. तो अब यहाँ पर ये जो वेट है टेन के जी का जो वेट डाला गया है यहाँ पर मास, ये क्या हो रहा है, नॉर्मल लोड को तो रिप्रेजेंट कर रहा है। ये एम जी क्या देगा, नीचे की तरफ फोर्स लगाए एम जी, तो जब ये नीचे की तरफ फोर्स लगाई, ये लोड को रिप्रेजेंट कर दिया और गैस क्या ऊपर की तरफ एक्सपेंड करेगा। तो अब यहाँ पर रीज़न ये बन रहा है कि ये हम यहाँ से स्लाइस को हटाएँगे तो ये पिस्टन ऊपर क्यों मूव करेगा, क्योंकि जैसे ही हम इस यहाँ से मास को यहाँ इस स्लाइस को हटा रहे हैं मतलब मास को रिमूव कर रहे हैं, मास को रिमूव कर रहे हैं मतलब क्या हो रहा है, लोड का डिक्रीमेंट हो रहा है। लोड का डिक्रीमेंट हो रहा है मीन्स क्या हो रहा है, PRESSURE का डिक्रीमेंट हो रहा है। तो जैसे हम यहाँ से मास को हटा रहे हैं मतलब यहाँ से जो भी PRESSURE लग रही है तो आउटसाइड PRESSURE क्या हो रहा है, कम हो रहा है, तो इनसाइड PRESSURE क्या होगा, उसके ऊपर डोमिनेट कर देगा, तो ये इसको क्या करेगा, ऊपर की तरफ एक्सपेंड कर देगा। अब हम इस नोट पॉइंट पर आते हैं। अगर हमारी QUASISTATIC PROCESS without friction है तो उस प्रोसेस को हम लोग बोलेंगे क्या, रिवर्सिबल प्रोसेस है। अगर फ्रिक्शन है मतलब विद फ्रिक्शन है, फ्रिक्शन एब्सेंट नहीं है, तो उस केस में वो प्रोसेस क्या हो जाएगी, इरिवर्सिबल प्रोसेस हो जाएगी। Any gas behaves as an ideal gas, लेकिन कौन सी कंडीशन में वो क्या होना चाहिए, लो PRESSURE होना चाहिए एंड हाई टेम्परेचर होना चाहिए। हमें इसको एज ए ट्रिक कैसे याद कर सकते हैं, लोफर हीट। क्या याद रखना है, लोफर हीट। लोफर यहाँ पर पी आर हमें लोफर नहीं बोलना है, हमें याद रखना है क्या, लोफर, लोफर हीट। तो हमें बस इसको इस वजह से ट्रिक बनाया है ताकि कभी-कभी हमें कन्फ्यूजन होता है, क्वेश्चन ये आ जाती है कि high, high PRESSURE low temperature या फिर low PRESSURE low temperature, high PRESSURE high temperature, इसमें हमें काफ़ी कन्फ्यूजन हो जाती है कि कौन से ऑप्शन को लें। तो उस केस में हमें क्या रखना है कि लोफर हीट मतलब low PRESSURE and high temperature. अब आइडियल गैस के एक्सप्रेशन क्या है, स्टैंडर्ड जो एक्सप्रेशन है जनरली बुक में वो ये वाले होते हैं, P V equal to M R T. लेकिन कहीं कहीं पर कैलकुलेशन में हमें यूज आ जाता है कि कहीं पर क्वेश्चन ऐसा आता है डेंसिटी दे दी, दे दी जाती है, PRESSURE और इसमें से PRESSURE और टेम्परेचर में से कोई एक डेटा गिवन होगा, अगर मान लो कि टेम्परेचर गिवन है तो हमें PRESSURE निकालना पड़ेगा, तो उस टाइम में कन्फ्यूजन आ जाती है कि इसने डेंसिटी दे दिया, मास नहीं दे रखा है, वॉल्यूम नहीं दे रखा है, फिर हम IDEAL GAS EQUATION कैसे लगा सकते हैं। दो दो अननोन डेटा हो जाएगा, ये भी हो जाएगा और ये भी हो जाएगा। तो उस केस में ये आया कैसे, जनरली देखो हम लोग डेंसिटी क्या पढ़े हैं, density is equal to mass per unit volume, mass per unit volume है। तो अब हमने क्या किया, इस वॉल्यूम को इधर की तरफ ये शिफ्ट किया तो ये क्या मास पर यूनिट वॉल्यूम हो जाएगा, उसको डेंसिटी में रिप्लेस कर दिया। एक और ये फार्मूला आता है, ये जनरली एलेवेंथ में हम लोग स्टडी करते हैं केमिस्ट्री के अंदर, P V equal to N R bar T. Temperature क्या है, यहाँ पर हमें ये गौर करने वाली बात है, टेम्परेचर यहाँ पर आइडियल गैस में जो भी टेम्परेचर ली जाएगी वो एब्सोल्यूट टेम्परेचर होगी। क्वेश्चन में ये भी मेंशन रहेगा कि यहाँ एब्सोल्यूट टेम्परेचर भी मेंशन रहेगा और नॉर्मल टेम्परेचर भी मेंशन रहता है क्वेश्चन में। तो जब हम आइडियल गैस यूज़ करेंगे तो उस केस में हम कौन से टेम्परेचर यूज़ करेंगे, एब्सोल्यूट टेम्परेचर। यहाँ पर PRESSURE भी एब्सोल्यूट ही होगा, क्योंकि अगर टेम्परेचर एब्सोल्यूट ले रहे हैं तो PRESSURE भी क्या होगा, एब्सोल्यूट PRESSURE होगा। अब यहाँ पर जब भी हम क्वेश्चन कभी-कभी कैलकुलेशन करेंगे तो वहाँ पर जो PRESSURE होगा गेज PRESSURE दे रखा होगा। अब गेज PRESSURE एब्सोल्यूट PRESSURE नहीं है, एब्सोल्यूट PRESSURE में लाने के लिए गेज PRESSURE के अंदर एटमॉस्फेरिक PRESSURE को ऐड करेंगे तभी वो क्या होगा, एब्सोल्यूट PRESSURE में वो चेंज हो गया। तो हमें क्या याद रखना है कि IDEAL GAS EQUATION में जो टेम्परेचर और PRESSURE दोनों जो है वो क्या है, एब्सोल्यूट है। ये की पॉइंट है, ये क्वेश्चन ese में पूछा जा चुका है। अब यहाँ पर आर क्या है, CHARACTERISTIC GAS CONSTANT है, इसकी भी वैल्यू क्या होती है, हमेशा कांस्टेंट होती है, point two eight seven kilo joule per K G per kelvin. ये जनरली कभी कभी क्वेश्चन में गिवन रहेगा, अगर नहीं गिवन रहेगा तो हमें इसको याद रखना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा यूज होगा कैलकुलेशन के अंदर। आर बार क्या है, ये UNIVERSAL GAS CONSTANT है, इसकी भी ये प्रैक्टिकल वैल्यू है, ये गिवन रहते क्वेश्चन में, अगर नहीं गिवन है तो डायरेक्ट हम लोग क्या करेंगे, यूज़ करेंगे। ये हमेशा फिक्स्ड होता है, ये चेंजेस दोनों की वैल्यू चेंजेस नहीं होगी। इसकी वैल्यू क्या है, eight point three one four kilo joule, यहाँ पर पर किलो मोल है, यहाँ पर क्या है पर के जी पर केल्विन है, लेकिन यहाँ पर पर किलो मोल पर केल्विन है। यूनिट को हमें क्या करना है, याद रखना है, कहीं यूनिट में भी कन्फ्यूजन आ जाती है। अब एब्सोल्यूट PRESSURE क्या है, अगर हम लोग गेज PRESSURE के अंदर एटमॉस्फेरिक PRESSURE को ऐड कर देंगे तो उससे जो हमें PRESSURE मिलेगा वो क्या होगा, एब्सोल्यूट PRESSURE में होगा। अब यहाँ पर एटमॉस्फेरिक PRESSURE जो है ये जनरली 101.325 किलो पास्कल होता है, लेकिन हम लोग अपने कैलकुलेशन के लिए क्या करते हैं, यहाँ पर 101 की जगह पे हम लोग जनरली 100 यूज़ कर लेते हैं ताकि हमें इजी कैलकुलेशन हो जाए। अब जरा हम समझते हैं इन केसेस को, इन ग्राफ को। अब हम कब बोलेंगे कि कौन सी PRESSURE हमारी गेज PRESSURE होगी और कौन सी PRESSURE हमारी एब्सोल्यूट PRESSURE होगी। तो इसमें एक नया वर्ड आया है, positive gauge PRESSURE, negative gauge PRESSURE, या उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वैक्यूम PRESSURE।
अगर हम एटमॉस्फेरिक PRESSURE को स्टैंडर्ड मान करके कैलकुलेशन कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, एटमॉस्फेरिक PRESSURE को स्टैंडर्ड मान करके कैलकुलेशन कर रहे हैं, तो उस केस में अगर हमारी PRESSURE मेजरिंग डिवाइस या PRESSURE मेजरमेंट जो भी हमने किया अगर वो निगेटिव में आ गई, मीन्स एटमॉस्फेरिक PRESSURE के नीचे आ गई, तो वो क्या होगा, निगेटिव गेज PRESSURE होगा, या उसी को क्या बोलेंगे, वैक्यूम PRESSURE बोलेंगे। लेकिन अगर हमारी PRESSURE क्या हो गई, पॉजिटिव आ गई, जो भी मेजर किया जिस भी डिवाइस से, अगर वो पॉजिटिव में PRESSURE आ गई तो क्या होगा, वो पॉजिटिव गेज PRESSURE होगा। अब यहाँ पर ये क्या है, एब्सोल्यूट ज़ीरो लाइन। लेकिन अगर हम एब्सोल्यूट ज़ीरो PRESSURE लाइन से मेजर करें, मीन्स ये पूरी लाइन क्या है, एब्सोल्यूट ज़ीरो PRESSURE लाइन, ये हमारी क्या है, एटमॉस्फेरिक PRESSURE लाइन। तो लेकिन अगर हम PRESSURE अपनी कोई भी PRESSURE अगर हम इस लाइन को रेफरेंस मान करके मेजर करें तो यहाँ से क्या होगा, जो भी हमारी PRESSURE आएगी वो हमें क्या दे देगी, एब्सोल्यूट PRESSURE। मान लो कि हम यहाँ से क्या कर रहे हैं, इसको रेफरेंस लेकर के माप रहे हैं और मापने तक हम इस पॉइंट पर PRESSURE को मेजर कर रहे हैं, तो यहाँ से यहाँ तक क्या है, एटमॉस्फेरिक PRESSURE, और ये क्या है, पॉजिटिव गेज PRESSURE। मीन्स इसको और इसको ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, एब्सोल्यूट PRESSURE मिल जाएगा। तो इसी फिगर की हेल्प से ही ये फॉर्मूला यहाँ पर लिखा गया है। अब देखते हैं क्या number of moles. Number of moles क्या है, it is the ratio of given mass to the molecular mass. मतलब moles कैसे निकालेंगे, कोई अगर एटम्स या मॉलिक्यूल्स दे रखा है उसकी कुछ क्वांटिटी यानी कंपोजिशन में उसकी क्वांटिटी कितनी है, उसको अगर हम उसके ही मोलिक्यूलर मास से अगर डिवाइड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, नंबर ऑफ moles मिल जाएगा, जिसमें हम लोग गिवन मास को स्मॉल एम से डिनोट किया है और मोलिक्यूलर मास को कैपिटल एम से डिनोट किया है। अब हम लोग देखते हैं क्या है SPECIFIC HEAT FOR AIR। तो इसमें generally SPECIFIC HEAT FOR AIR जो भी डेटा दिया गया वो प्रैक्टिकल डेटाज हैं और इसको हमें डायरेक्टली याद रखना है। अगर याद नहीं रह पाएगी तो फिर कैलकुलेशन हमारी स्लो रह जाएगी या फिर काफ़ी टाइम लग जाएगा, तो इसलिए हमें क्या करना है, इसको याद रखना है। SPECIFIC HEAT AT CONSTANT PRESSURE, अगर SPECIFIC HEAT AT CONSTANT PRESSURE है तो हम लोग उसको सी पी से दिखाते हैं और जनरली बुक में भी सी पी से ही डिनोटेड रहता है। उसकी वैल्यू 1.005 किलो जूल पर के जी पर केल्विन होता है। SPECIFIC HEAT AT CONSTANT VOLUME C V से डिनोट किया जाता है और इसकी वैल्यू क्या होता है, 0.718 किलो जूल पर के जी पर केल्विन। तो यहाँ पर जो PRESSURE है वो पी से स्टार्ट हो रही है अल्फ़ाबेट से, इसलिए यहाँ पर सफिक्स में क्या यूज़ किया गया है, पी। यहाँ पर वॉल्यूम we से स्टार्ट हो रहा है अल्फ़ाबेट से, तो यहाँ पर सफिक्स में क्या यूज़ किया गया, वी। ADIABATIC INDEX जो है ये क्या होता है, ये ratio of SPECIFIC HEAT AT CONSTANT PRESSURE to the Specific heat at constant volume means जब हम लोग 1.005 को डिवाइड करेंगे 0.718 से तो हमें लगभग क्या मिलेगा, 1.4 वैल्यू मिलेगी। CHARACTERISTIC GAS CONSTANT की वैल्यू जस्ट हमने अभी पढ़ी थी, उसकी वैल्यू क्या आती है, 0.287 किलो जूल पर के जी पर केल्विन। ये वैल्यू आई कहाँ से, हम लोग डिफरेंस ले किसका, सी पी माइनस सी वी का डिफरेंस लेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, CHARACTERISTIC GAS CONSTANT। तो ये हमें फॉर्मूला भी याद रखना है। आर क्या है, R equal to C P minus C V and gamma क्या है, ratio of C P and C V का। अब यहाँ पर एक वर्ड याद रखना है क्या, मोलिक्यूलर वेट ऑफ एयर जो होता है वो 29 होता है। ये कैलकुलेशन में यूज होगा जब भी हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे। अगर हम क्वेश्चन करेंगे उसके अंदर अगर हमारी टेम्परेचर मेंशन होगी स्मॉल टी के फॉर्म में और उसकी यूनिट नहीं दे रखी होगी तो हम उसको डिग्री सेल्सियस में मानेंगे, और कैपिटल टी से रिप्रेजेंटेड है और उसकी भी यूनिट नहीं दे रखी होगी तो हम उसको केल्विन में मानेंगे। ये तो रिलेशन सबको ही पता होगा, 0 degree Celsius equal to two seventy three point one five kelvin. अब यहाँ पर इसी का जस्ट हल्का सा चेंजेज है, हमें याद रखना है क्या, TRIPLE POINT TEMPERATURE ऑफ किसका, वाटर का क्या होता है, 273.15 नहीं, यहाँ पर देखो क्या आ गया 16। ये क्वेश्चन पूछ चुका गया है, ये सी में आ चुका है प्रीलिम्स के अंदर। इसको अगर डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करेंगे तो 0.01 डिग्री सेल्सियस होगा। फिर इसी तरह TRIPLE POINT PRESSURE क्या है, ये PRESSURE ऑफ वाटर जो है 4.587 एम एम ऑफ एच जी है। अब इसी को हम लोग PRESSURE की एक फार्मूला होता है क्या, रो जी एच, इसको अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे। इसी की हेल्प से हम जब इसमें डेटा पुटिंग करेंगे तो हमें PRESSURE जो अगर पास्कल में कन्वर्ट हो जाएगा तो पास्कल में हमें डेटा क्या मिलेगी, 611.98। तो हम लोग इजी कैलकुलेशन के लिए 612 पास्कल भी यहाँ पर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, नियर अबाउट सेम आंसर आएगा। तो आज के लेक्चर में हमने इतना कुछ सीखा।